प्रणाम दोस्तों, हमारे भारतीय समाज में ऐसी बहुत सी प्रथाएँ हैं जो सदियों से चली आ रही हैं। समय के साथ इन प्रथाओं ने अपना महत्व खो दिया है। मेरा आज का लेख ऐसी ही एक प्रथा पर आधारित है, जिसका शीर्षक है मृत्यु भोज। आपको अगर मेरा यह लेख पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। साथ ही बेल बटन ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। आइए सुनते हैं यह लेख। भारतीय परंपराएँ बहुत ही सही सोच से प्रारंभ हुई थीं और हर परंपरा के पीछे एक विज्ञान था। जैसे जब किसी घर में मृत्यु हो जाती थी तो उस घर के लोग गहरे दुख में होने के कारण भोजन आदि की तरफ ध्यान नहीं दे पाते थे। इसलिए हमारे सभ्य समाज के लोगों ने यह विधान बनाया कि कुछ मित्र, पड़ोसी या रिश्तेदार उसके घर पर अपनी इच्छा अनुसार कुछ फल सब्जी आदि लेकर जाएं और सब मिल बैठकर खाएं, ताकि शोकाकुल परिवार को कुछ मानसिक और नैतिक सहारा मिले। तेरहवीं पर ब्राह्मणों, रिश्तेदारों और समाज के अन्य लोगों को सादा भोजन करवाया जाता था। इसे ही मृत्यु भोज कहा जाता है। लेकिन समय के साथ इसका स्वरूप इतना ज़्यादा बदल गया है कि अब यह समाज में एक बहुत बड़ी कुरीति बन गया है। मृत्यु वाले दिन से ही तेरहवीं तक घर में भांति भांति के इतने पकवान और मिष्ठान बनते हैं जिसका कोई हिसाब नहीं। मन में तो यह प्रश्न आता है कि इनको मरने वाले का दुख है भी कि नहीं। घर का कोई भी सदस्य किसी भी उम्र में जाए, परिवार वालों के लिए उसकी पीड़ा कभी कम नहीं होती। इस मृत्यु भोज को बड़ा करने के नाम पर भी लोग मानवता को शर्मसार ही करते हैं। साधन संपन्न लोगों के कारण यह कुरीति समाज में अपनी जड़ें और गहरी करती जा रही है, क्योंकि वह लोग मृत्यु भोज का आयोजन भी विवाह भोज के स्तर पर ही करने लगे हैं। इस मृत्यु भोज के नाम पर तथाकथित कुलीन समाज के लोग खाना खाने और खिलाने के नाम पर निर्लज्जता की सारी सीमाएँ लांघ रहे हैं। गांव में तो और भी बुरा हाल है, पूरा का पूरा गांव ही इस भोज पर टूट पड़ता है।
जानवर भी अपने साथी के मरने पर ऐसा व्यवहार नहीं करते जैसा मनुष्य जाति कर रही है। हैरानी होती है ऐसे लोगों की सोच पर जो कि यूँ तो धर्म के बहुत बड़े शास्त्री बनते हैं, पर समाज की किसी भी कुप्रथा को दूर करने के लिए कोई भी पहल नहीं करते हैं। और अगर कोई कोशिश करे तो भी उसका साथ नहीं देते। बस यही कहते नज़र आते हैं कि हमारे अकेले के बदलने से क्या होगा, अब तो यह बढ़ता ही जा रहा है, इसलिए जैसा समाज में चल रहा है हमें भी वैसा ही करना पड़ेगा। इसी विचारधारा के चलते मृत्यु भोज की प्रथा कहाँ से शुरू हुई थी और कहाँ तक पहुँच गई। गरीब लोगों पर इसकी बहुत मार है, क्योंकि उन्हें तो पहले ही बीमार व्यक्ति का खर्चा उठाने में परेशानी होती है और उस पर उसके मरने के बाद मृत्यु भोज का खर्चा। उन्हें तो कई बार ज़मीन जायदाद बेचकर मृत्यु भोज आयोजित करना पड़ता है या फिर कर्ज तक लेना पड़ जाता है। इस तरह के किसी भी भोज को आयोजित करने से पहले यह विचार करना अति आवश्यक है कि इसका समाज पर और ख़ासकर गरीब वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अमीर लोगों की प्रथाएँ गरीब लोगों के जी का जंजाल बन जाती हैं। हाँ, यह सही है कि किसी भी परिचित के संकट की घड़ी में उसके साथ ज़रूर खड़े हों और तन मन धन से सहयोग करें। आजकल सोशल मीडिया पर बहुत बहस जारी है कि मृत्यु भोज खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। महाभारत में ऐसा उल्लेख है, संप्रीति भोज्यानी आपदा भोज्यानी वा पुनः। अर्थात जब खिलाने वाले का मन प्रसन्न हो, खाने वाले का मन प्रसन्न हो, तभी भोजन ग्रहण करना चाहिए। सोचिए, जिस घर में मृत्यु हुई हो उनका मन कैसे प्रसन्न हो सकता है। स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने शोक या दुख की अवस्था में करवाए गए भोजन को ऊर्जा का नाश करने वाला बताया है। हमारे देश में कुछ समुदायों में यह भोज समधि पक्ष से भी लिया जाता है, जिसका हमारे शास्त्रों में कोई वर्णन नहीं है। बड़े दुख की बात है, प्राचीन काल में कुछ लालची लोगों ने अपनी इच्छा पूर्ति के लिए यह रिवाज बनाया और हमने उसे शास्त्र समझ लिया।
हाँ, अगर किसी परिवार में भोजन करवाने का सामर्थ्य नहीं है और कोई अन्य रिश्तेदार या मित्र करवाना चाहे तब यह उचित है। अंत में मैं यही कहना चाहूँगी, अगर आज समाज पर नज़र डालें तो यह मृत्यु भोज बहुत बड़ी बुराई बन चुका है। अपनों को खोने का दुख और ऊपर से तेरहवीं का इतना खर्चा। हमारे पूर्वजों ने तो यह व्यवस्था एक अच्छी सोच से शुरू की थी, जिसे दिखावों के चलते हमने कुरीति में बदल दिया। क्या आपको नहीं लगता कि अब समय है जनमानस को जगाकर इस प्रथा को पुराने रूप में स्थापित करने का? तो आइए मिलकर आप और हम एक प्रयास करें और प्राचीन रीतियों के समावेश से एक मजबूत समाज का निर्माण करें।
तो दोस्तों, इसी के साथ मैं अपनी लेखनी को विराम लगाती हूँ। अगले लेख में आपसे मुलाकात होगी। आपके कमेंट से मुझे और लिखने की प्रेरणा मिलती है, इसलिए प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आप यह लेख पढ़ना चाहते हैं तो मेरे blog ShuddhDesiThoughts on WordPress पर जाकर पढ़ सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रही हूँ। धैर्य से मुझे सुनने के लिए आपका हार्दिक आभार। धन्यवाद।